जो जो लोग मुझे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर फॉलो करते हैं उनको पता होगा कि मैं अभी कुछ दिन पहले दिल्ली गया था और फिर वहाँ से मैं mathura गया, वृंदावन गया, मधुबन और बांके बिहारी, इन जगहों पे मैं गया और प्रेम मंदिर देखा। इन जगहों पे मैं पहली बार गया और सबसे सरप्राइज़ की बात यह है कि कंट्रोवर्शियल, मैं जन्मभूमि भी गया, krishna janmabhoomi भी गया मैं, लेकिन वहाँ पे फ़ोन कैमरा कुछ अलाउड नहीं था, तो कोई पिक्चर्स नहीं ली, कुछ नहीं। तो जब अंदर से उस एरिया से होके गुजरे जहाँ पे चबूतरा है, उस दीवार से लगे पीछे मस्जिद है, इधर मंदिर का कॉम्प्लेक्स है।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए। पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।
और बड़ा सा गुंबद भद्दा सा देखने को मिला मुझे। मुस्लिम्स मुझसे नाराज़ हो सकते हैं, उनको पूरा राइट है, मैं बोल दूँगा क्योंकि वो चीज़ हुई है। अगर आप उस कॉम्प्लेक्स में घुसेंगे आपको स्ट्रक्चर दिखेगा और आपको पहले से पता है रियलिटी क्या है, तो वो गुंबद देख के आपको गुस्सा लगेगा, जाहिर सी बात है। और सिर्फ वो गुंबद ही है, उसके अलावा कोई स्ट्रक्चर इस्लामिक स्ट्रक्चर नहीं है, वो गुंबद अलग से बनाया गया है। तो जब इंटेंशन ऐसी है, मैं वही सोच रहा हूँ, मैंने कई बार ये सवाल पूछा है, एक बार फिर पूछ रहा हूँ वीडियो की शुरुआत में ही, फिर आगे बात करेंगे इस मुद्दे पे कि पूरे भारत में लैंड एरिया कितना है ये मैंने गिन के नहीं रखा, लेकिन बहुत बड़ा देश है, ठीक। इन्वेडर्स आते हैं, आज इतना क्राउड है ना, आज इतनी बिल्डिंगें बनी हैं, उस वक्त तो बहुत स्पेस थी। इन्वेडर्स आए, मुग़ल आए, जितने भी इस्लामिक रूलर्स आए जिन्होंने मंदिर तोड़े, कश्मीर में तोड़े, इधर नॉर्थ INDIA में तोड़े, साउथ में बहुत कम छू पाए। मैं पूछना चाह रहा हूँ कि जो हमारे जो विवादित स्थल जहाँ पे आजकल लड़ाई चल रही है, कोर्ट में केसेस चल रहे हैं, काशी हो गया, ठीक है, राम जन्मभूमि इतने सौ साल बाद, अब mathura की लड़ाई चल रही है। अगर सब ठीक था, जो भी इस्लामिक इन्वेडर्स आए वो सेकुलर थे, हिंदुओं से प्यार करने वाले थे, अकबर, बाबर, औरंगज़ेब बहुत अच्छे लोग थे, तो इन्होंने मंदिरों के ऊपर ही गुंबद क्यों डाला? उन जगहों पे ही जहाँ मंदिर था, जैसा सर्वे भी बताता है, जैसा सारी टेक्निकल चीज़ों ग्राउंड पे आप जाएं, जैसा सारे टेक्निकल ग्राउंड्स पे अगर आप रिसर्च करें, कुछ भी करें, खंगाल के देखें, सारा डाटा खंगालें, तो पता चलता है वहाँ मंदिर था। तो हर मंदिर को तोड़ के ही मस्जिद क्यों बनाया गया? आजू बाजू दस किलोमीटर, दो किलोमीटर, पाँच किलोमीटर, मतलब एक रेडियस के उधर क्यों नहीं बनाया? पहली चीज़, आपको प्रॉब्लम भी थी, मंदिर से आपको प्रॉब्लम थी, लेकिन क्या इतनी प्रॉब्लम थी, इतना कंपल्शन था कि तोड़ के ही बनाएंगे और उसी के ऊपर बनाएंगे? पहली चीज़। दूसरी चीज़, अगर आपको मंदिर से ही दिक्कत थी तो दूरी बना के बनाते, सर पे ही बैठ गए आप तो। अगर आप इतने ही अच्छे थे, हिंदू प्रेमी थे और शुरुआत से ही रहा है अगर ऐसा आपका कल्चर, हिस्ट्री सब कुछ, तो एक दो घटनाएं समझ में आती हैं। हजारों की तादाद में मंदिरों का टूटना, नालंदा का जल जाना, मतलब आपको नॉलेज से भी दिक्कत थी। कोई इस बात का अपोज नहीं करता, एक स्टैंड नहीं लेता कि हाँ उस वक्त के मुसलमान रूलरों द्वारा उनके अगेंस्ट कोई प्रोटेस्ट नहीं करता, कोई एक स्टैंड नहीं लेता कि उस वक्त की जितनी मुस्लिम आबादी थी जिसने भारत के साथ बुरा किया, रौंदा, लूटा, कन्वर्जन किया, वो हमारे एंसेस्टर नहीं हो सकते, उन्होंने सिर्फ कन्वर्जन का काम किया है। आज की डेट में जो हैं वो उनके तो नहीं हो सकते वंशज, कोई नहीं ये कहता हुआ पाया नहीं जाता। तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि कितने लोग वहाँ हो के आए हैं krishna janmabhoomi, कितने लोग हो के आए हैं, पहली चीज़, पहला कमेंट आप ये बताइए कितने लोग होके आए हैं। दूसरा, आपको कैसा लगता है वो गुंबद देखते हुए, और krishna janmabhoomi में जो भी चबूतरा जहाँ पर अगर आप अंदर से होके आएंगे उसी दीवार से लगे हुए है वो, कैसा लगता है? तीसरा, मुसलमानों को अगर इतनी आपत्ति है तो क्या वो उन्होंने अभी तक सेकुलरिज्म के चक्कर में वहाँ पे नमाजें पढ़ रहे हैं और यहाँ पे पीछे मंदिर है? इतना तो आपसे सहा नहीं जाता है। नमाज क्यों पढ़ी जा रही है वहाँ पे? पढ़ी जा रही है, आपको पता होना चाहिए, उस तरफ जो मस्जिद वाला एरिया वहाँ पे पढ़ी जा रही है, वो गेट अलग है, ये गेट अलग है। हिंदू जनता से ये सवाल है मेरा कि लड़ाई आप क्या अगले सौ साल तक खींचेंगे? इसका निर्णायक फैसला कब आएगा? इस पे सरकार पे आप दबाव बनाइए कि कोर्ट में, मैं अभी भी कोर्ट कह रहा हूँ, प्रोसीडिंग फास्ट हो, कोर्ट में प्रोसीडिंग्स फास्ट हों और जल्दी से जल्दी इस पर फैसला आए, फास्ट ट्रैक कोर्ट चलाई जाए, ये मामला निपटा दिया जाए, इसको politics के लिए घसीटन ना आ जाए। या तो सरकार उन्नीस सौ नब्बे वाली घटना या तो सरकार बाबरी वाली घटना रिपीट होने का वेट कर रही है, तो वो फिर अलग डिस्कोर्स का मुद्दा हो गया। मैं नहीं चाहता कि वो रिपीट हो, क्योंकि फिर वो होगा, फिर विवाद होगा, फिर कोर्ट और लंबा चलेगी, फिर वगैरह वगैरह वगैरह। ये डिस्ट्रेस नहीं चाहता है, देश में वैसे ही काफ़ी मसले हैं। खैर, इस वीडियो में इतना ही। मैं चाहता हूँ कि mathura वासी, वृंदावन वासी, जितने भी उस रीजन के लोग हैं जिनको बिल्कुल, जो बिल्कुल क्लोजली वॉच कर रहे हैं उस एरिया को, जो क्लोजली कनेक्टेड हैं, जिनका हर हफ्ते का आना जाना है, जिनका मतलब कुछ लोग होते हैं ना जो सौ किलोमीटर के अंदर अंदर होते हैं, उनका लगभग हर ही कुछ दिन पे दर्शन करने जाना होता है, तो उनका जो पेन है, वो जो रियलिटी को फेस कर रहे हैं बिल्कुल नज़दीक से, वो फ़िलहाल एक काम करें कि प्रोटेस्ट, दबाव, प्रेशराइज, लेटर, कोर्ट केस, जितना भी आपका जो सही तरीका है, सही तरीका मैं हर चीज़ को कह सकता हूँ, जस्टिफाई कर सकता हूँ, लेकिन अभी क्या है, जितना सबको एक्सेप्टेबल है ना, वो आप वो मेथड यूज़ करिए, वो बंद मत करिए। मुझे लगता है ऑलरेडी चल रहा है, लेकिन वो जो इंटेंसिटी है वो बहुत कम है। इस मुद्दे पे तो बात होनी ही बंद हो गई है, krishna janmabhoomi वाले मुद्दे पे ना न्यूज़ मीडिया कुछ बात करता है, ना लोग रोड पे दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसे चलता रहा तो देर कितनी लग जाएगी किसी को पता भी नहीं चलेगा।
तो मैं चाहता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि जनता थोड़ा एक्टिव हो जाए, प्रोएक्टिव हो जाए, क्योंकि सोशल मीडिया के ज़माने में आपकी एक आवाज़ दस गुना ज़्यादा एम्पलीफाई होकर सरकार की कान तक पहुंचाई जा सकती है। तो मैं एक आवाज़ उठाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप हज़ार लोग होंगे, लाख होंगे, करोड़ होंगे, आप अपना काम करिए, आप अपनी आवाज़ उठाइए और उसको सोशल मीडिया में रह रहे जितने भी राष्ट्रवादी लोग हैं, HINDU हैं, जितने भी समर्थक लोग हैं, वो आपकी सहायता करेंगे आवाज़ को कई गुना तेज़ी से उछालने में और इस मुद्दे का हल निकालने में। तो मैं चाहता हूँ इसमें और देरी ना हो। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।